दोस्तों, हमारे देश में गोदी मीडिया क्या करती है? सिर्फ और सिर्फ हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान और विपक्ष को कोसने के अलावा उनके पास कोई काम नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ Ravish Kumar, जी हाँ, Ravish Kumar किस तरीके से अपनी पत्रकारिता कर रहे हैं, अपनी ज़मीर को नहीं बेच रहे हैं, ये आप सब जान रहे हैं। क्योंकि Ravish Kumar का एनडीटीवी से इस्तीफा होने के बाद उनका खुद का यूट्यूब चैनल जो है वो बना और उसमें लोगों का प्यार, उनका सपोर्ट, उनका समर्थन आप साफ तौर पर उनके चैनल पर देख ही रहे हैं कि कैसे लोग उनके वीडियो को, उनके चैनल्स को प्यार दे रहे हैं, भर भर कर लोग जो है उनके चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। लेकिन एक और बड़ी उपलब्धि जो है Ravish Kumar के खाते में जुड़ गई है। उससे पहले दोस्तों उपलब्धि क्या है मैं बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि हमारे देश की पालतू चाटुकार नतमस्तक मीडिया कैसे आका को खुश करने के लिए चरण वंदना करती हुई नजर आती है और उनसे तो चार अवार्ड भी मिल जाता है। लेकिन Ravish Kumar जिस तरीके से अपना नाम देश में तो उनका डंका बज ही रहा है, लेकिन विदेशों में भी उनका डंका बजता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि विदेश में Ravish Kumar को एक और अवार्ड से नवाजा गया है। हालांकि उनके परिवार में उनकी माता जी का निधन हो गया है। इस दुख के घड़ी में भी Ravish Kumar जो है पूरी तरीके से अपने परिवार वालों के साथ खड़े दिखाई दिए। अपनी माँ के अंतिम संस्कार में भी जाकर उन्होंने अपना कर्तव्य निभाया। लेकिन इसी बीच Ravish Kumar की तरफ से एक संदेश दिया गया, किस तरीके से जो आपको हमने बताया था कि माता जी के निधन पर Ravish Kumar जो हैं वो अपनी माँ के साथ नहीं थे और ब्राज़ील का एक शहर है ब्रेल्जिम, वहाँ पर उनकी उपस्थिति थी। उन्होंने वहाँ से एक भावुक पोस्ट तक लिखा था। लेकिन अब उस शहर में जाने का उन्होंने कारण बताया है कि वो उस शहर में क्यों गए थे और किस तरीके से वहाँ ब्राज़ील का जो शहर है वहाँ पर लोगों ने उनको जो प्यार दिया, जो अपनापन दिया, जो अवार्ड Ravish Kumar को मिला है उसको लेकर भी उन्होंने खुद इस बात की जानकारी साझा की है। Ravish Kumar ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि दर्शकों के लिए एक नोट, 1 मई 2023 को जिस दिन रवीश ब्रेज़िल में defence day honorary title for freedom of expression स्वीकार करने गए थे, भारत में उनकी मां का निधन हो गया था। रवीश ने संयोजकों के प्रयत्नों और अपनी मां की याद में ये सम्मान लिया। अगले दिन 2 मई को ये सम्मान स्वीकार किया और वहां आए मेहमानों को संबोधित किया। ये सभी उसी भाषण का वीडियो है। आने वाले दिनों में इस चैनल पर वीडियो आएगा और पहले रिकॉर्ड किए गए थे, इसलिए आज उन पर प्री रिकॉर्डेड टैग देख रहे हैं। तो इस तरीके से उन्होंने जानकारी साझा की। एक तरफ वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारतीय पत्रकारिता की जो अर्थी निकल रही है, हमारे देश की जो पत्रकारिता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, वो डेढ़ सौ पायदान पर पहुंच चुकी है, डेढ़ सौ पायदान पर खिसक गई है। लेकिन Ravish Kumar Ramon Magsaysay अवार्ड के बाद अवार्ड पर अवार्ड ले रहे हैं, वो भी सरकारी अवार्ड नहीं बल्कि विदेशों से बुला बुला कर उनको अवार्ड दिया जा रहा है, उनको सम्मानित किया जा रहा है। तो उनकी कामकाज को देखते हुए, उनकी बेबाकी को देखते हुए, उनकी निडर पत्रकारिता को देखते हुए कि कैसे वो पत्रकारिता कर रहे हैं, किसी के सामने झुकना उन्हें गवारा नहीं है, किसी का तलवा चाटना उन्हें गवारा नहीं है, वो अपनी शर्तों पर जी रहे हैं। जो पत्रकारिता का जो धर्म होता है, पत्रकारों का जो धर्म होता है, हमेशा सच के साथ सरकार से सवाल पूछना, तो उन्होंने वही रास्ता चुना। और रास्ता बहुत कठिन है दोस्तों, हम सब जानते हैं कि सच के साथ चलने वाले पत्रकारों की क्या स्थिति है, किस तरीके से जो है फूक फूक कर कदम रखना पड़ता है, कैसे जो है एक एक स्टोरी को छानबीन करते हुए आप तक प्रस्तुत करना पड़ता है। क्या पता कब क्या हो जाए, कब चैनल बंद करवा दिया जाए। तो इस तरीके का भी डर हमेशा हम लोगों के ऊपर रहता है, प्रेशर रहता है कि कैसे जो है कहीं चैनल बंद ना करा दिया जाए, कहीं जो चीज़ें हैं वो ख़राब ना कर दी जाए, कहीं कोई चीज़ों में फंसा ना दिया जाए। तो इस तरीके की तमाम प्रेशर जो है हम सभी पर जो है रहता है। लेकिन गोदी पत्रकारों की दलाली में तो आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके की खबरें दिखाई जाती है। उनकी दलाली में अगर अवार्ड दी जाए तो गोदी पत्रकारों के कई बड़े नाम जो हैं, जो खुद को बड़े-बड़े चैनल के संपादक, बड़े-बड़े एंकर बताते हैं, उनको अवार्ड मिलने में लंबा फहरिस्त जो है वो दिखाई देगा। लेकिन लगातार Ravish Kumar की जो कामयाबी है उसको हम सब जो है बधाई का एक संदेश देना चाहते हैं कि कैसे Ravish Kumar जो है तरक्की पर तरक्की कर रहे हैं, अवार्ड पर अवार्ड जो है अपने नाम कर रहे हैं, देश का नाम गौरव कर रहे हैं, पत्रकारिता का नाम गौरव कर रहे हैं। उन तमाम पत्रकारों के लिए एक मिसाल के तौर पर उनको लोग देख रहे हैं कि कैसे उन्होंने सच्ची पत्रकारिता की है, पक्की पत्रकारिता की है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।